दोस्तों, अगर हम इंडिया के सबसे सफल और रईस लोगों की बात करें तो डेफिनेटली उसमें नाम आएगा रतन टाटा और आदित्य बिरला जैसे कई बड़े बड़े लोगों का, जो बहुत ही सक्सेसफुल और इंस्पायरिंग बिजनेसमैन है। अब मुझे एक बात का जवाब दीजिए, अगर ये लोग किसी कंपनी में एम्प्लॉय होते तो क्या तब भी ये इंडिया के सबसे बड़े रईसों में शामिल हो पाते? नहीं ना। इवन आप दुनिया के सबसे अमीर लोगों की टॉप हंड्रेड की लिस्ट उठाकर देख लीजिए तो आप ये नोटिस करेंगे कि उसमें से हर किसी ना किसी का एक बिजनेस तो जरूर है जो वो रन कर रहे हैं, और उनके अमीर बनने की भी यही वजह है, क्योंकि एक जॉब से हम उतने ही पैसे नहीं कमा पाते हैं जिससे हमारे रोजमर्रा के खर्चे पूरे हो सकें, जरूरतें पूरी हो सकें। और सच्चाई भी यही है कि अगर लाइफ में फाइनेंशियल फ्रीडम चाहिए तो वो किसी ना किसी बिजनेस का मालिक बनकर ही अचीव किया जा सकता है। लेकिन एक बिजनेस को रन करना भी समझो लोहे के चने चबाने जैसा होता है, इतना आसान थोड़ा ना होता है, क्योंकि यूएस के ब्यूरो ऑफ लेबर स्टैटिस्टिक्स के अकॉर्डिंग लगभग 20% स्मॉल बिजनेसेस अपने पहले ही साल में फेल हो जाते हैं। दूसरे साल के एंड तक 30% और पांच साल में लगभग आधे स्टार्टअप्स बंद हो चुके होते हैं। वहीं एक दशक पूरा होने के बाद सिर्फ 30% बिजनेस ही ऐसे बचते हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं, और यानी कि नए बिजनेस का फेलियर रेट कितना हुआ? 70%। अब आपको लग रहा होगा कि फिर तो जॉब ही ठीक है ना, कम से कम फिक्स सैलरी तो मिलती है। लेकिन आपको बता दूं कि इन बिजनेसेस के फेल होने का मेजर रीजन इनका सेक्टर भी होता है, जिनकी डिमांड वक्त के साथ कम हो जाती है। इसीलिए हम आपके लिए रिसर्च करके कुछ ऐसे एवरग्रीन सेक्टर्स लेकर आए हैं जो इस समय तो बूम पर ही हैं, मगर आने वाले सालों में भी सक्सेसफुल ही रहेंगे। तो आखिर कौन से हैं वो सेक्टर्स? जाने से पहले एक बार फिर से Startup Analyst पर आपका स्वागत है, जहां हम बिजनेस स्टार्टअप्स और एंटरप्रेन्योरशिप से जुड़े वीडियोस बनाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। Number one, education. दोस्तों, उन्नीस सौ इक्यावन में इंडिया का लिटरेसी रेट था सिर्फ तेरह दशमलव चार नौ परसेंट, जो कि दो हजार अठारह में बढ़कर हो गया है चौहत्तर दशमलव तीन सात परसेंट, लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट। लेकिन आखिर लिटरेसी रेट में इतनी रैपिड ग्रोथ आई कैसे? इसकी वजह है लोगों की एजुकेशन के लिए जागरूकता। आज सभी पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनके बच्चे पढ़ लिखकर कामयाब बने, लेकिन इन्हें पढ़ाता कौन है? एक टीचर। सिंपल। तो अगर आपको भी टीचिंग में इंटरेस्ट है तो ये आपके लिए बहुत ही कमाल का सेक्टर हो सकता है, जहां आप अपनी ड्रीम जॉब के साथ साथ बच्चों की लाइफ को भी संवार सकते हैं। अब बहुत से लोगों को ये लगता है कि टीचिंग से अमीर नहीं बना जा सकता है, तो हम आपको बता दें कि आज विद्यालय, जिसकी शुरुआत दो हज़ार सत्रह में हुई थी, आज उनकी वैल्यूएशन दस करोड़ रुपए से ज्यादा है। वहीं अलख पांडे सर का फिजिक्स वाला का एग्जाम्पल देखें तो ये दो हज़ार चौदह में एक यूट्यूब चैनल से शुरू हुआ था और आज इनका स्टार्टअप यूनिकॉर्न की लिस्ट में शामिल हो चुका है। अब ऐसा जरूरी नहीं कि आप एक ही बार में बहुत सारा पैसा लगाकर बड़ी सी एडटेक कंपनी खड़ी कर दें। इसकी शुरुआत आप एक कोचिंग सेंटर से भी कर सकते हैं या यूट्यूब चैनल पर एक चैनल स्टार्ट करके वहां से बच्चों को पढ़ाकर कर सकते हैं। कुछ ऐसा ही अलख पांडे सर ने भी किया था, जो काफी अलग था, जहां पहले वो बच्चों को ट्यूशन देने का काम किया करते थे, बाद में उन्होंने एक कोचिंग इंस्टीट्यूशन ओपन किया और फिर यूट्यूब पर आए और उसके बाद अपनी कंपनी फिजिक्स वाला की शुरुआत की, जिसकी पिछले साल का रेवेन्यू दो सौ चौंतीस करोड़ रुपए था। अब इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस सेक्टर में ग्रो करने के कितने ज्यादा चांसेस हैं। अब यहाँ एक चीज समझने वाली है कि टीचिंग का मतलब ये हरगिज नहीं होता है कि आप सिर्फ टेक्स्ट बुक का ही ज्ञान दें। अगर आप अच्छे सिंगर हैं तो उसे भी ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन सिखा सकते हैं। अगर आपको पेंटिंग आती है तो उसकी क्लासेस दे सकते हैं, या अगर फैशन या फिर टेक रिलेटेड अच्छी नॉलेज है तो वो भी आपके कमाई का बहुत अच्छा जरिया हो सकता है। बस आपको पहचानना है कि कौन सी स्किल आप में सबसे खास है और उसे दूसरों को सिखाया जा सकता है। इंटरनेशनल मार्केट में स्किल शेयर और यूडमी जैसे प्लेयर्स ऑलरेडी इस काम को कर रहे हैं, लेकिन इंडिया में ये अभी भी एक गैप है जिसे आप फुलफिल कर सकते हैं। नंबर टू, फूड। हम इंडियंस खाने के कितने शौकीन हैं ये तो आप जानते ही जानते हैं। यहाँ की सबसे यूनिक बात यह है कि हर स्टेट में आपको एक स्पेशल ट्रेडिशनल डिश देखने को मिल जाएगी। देश में ऐसी कई जगह हैं जो अपने खास फ्लेवर की वजह से मशहूर हैं, जैसे कि महाराष्ट्र का मिसल पाव, कश्मीर का रोगन जोश, बिहार का लिट्टी चोखा और गोवा की fish curry and so on. बहुत सारी डिशेज हैं। इसी Food Sector से जुड़कर आज ऐसी कई कंपनीज हैं जो करोड़ों का बिजनेस कर रही हैं, जैसे कि बीकानेर वाला, Nirula's, Cafe Coffee Day, Haldiram's, Barbeque Nation, Burger King वगैरह वगैरह। आप चाहें तो खुद इनके जैसा एक रेस्टोरेंट ओपन कर सकते हैं या फिर फसोस, जोमेटो और स्विगी के कस्टमर्स का ऑर्डर लेकर एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर उन्हें डिलीवर कर सकते हैं। लेकिन Food Sector की अपॉर्चुनिटी यहीं पर खत्म नहीं होती है, बल्कि इसमें एंडलेस ऑप्शंस मौजूद हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको अच्छी कुकिंग आती है तो आप फूड ट्रक भी स्टार्ट कर सकते हैं, जो आजकल रेस्टोरेंट से काफी ज्यादा पॉपुलर हो रहा है। इसके फायदे ये है कि एक तो बहुत ही कम बजट के साथ स्टार्ट किया जा सकता है और आप इसे आराम से उन लोकेशंस पर मूव भी कर सकते हैं जहां कस्टमर्स ज्यादा हों। इसके अलावा आप कुकिंग क्लासेस भी दे सकते हैं और ये काम आप ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन दोनों ही तरह से कर सकते हैं। आजकल हर कोई जॉब पर जाता है, ऐसे में कुकिंग के लिए टाइम निकालना बहुत ही मुश्किल हो गया है, पर डेली बाहर खाना तो नहीं खाया जा सकता ना। ऐसे में मील किट्स ऐसे लोगों के लिए बहुत काम की चीज है। Meal kits pre portion ingredients और रेसिपीज ऑफर करता है, जिसकी मदद से बिना कोई ज्यादा मेहनत किए आसानी से हाई क्वालिटी डिशेस घर पर ही बनाए जा सकते हैं। अभी जितना ज्यादा लोगों के पास टाइम की कमी हो रही है ना, ऐसे में मील किट्स की डिमांड भी उतनी ही ज्यादा बढ़ती जा रही है। इसीलिए मील किट्स भी Food Sector में एक अच्छा बिजनेस ऑप्शन हो सकता है। नंबर थ्री, हेल्थ। पैंडेमिक ने हम सबको बेटर हेल्थ की वैल्यू सिखा दी है और उसी दौरान हमने ये भी जाना कि Health Sector में कितनी शॉर्ट कमिंग्स हैं जिन पर काम किया जा सकता है और इन्हीं शॉर्ट कमिंग्स को पहचान कर इस सेक्टर में कई रेवोल्यूशनरी बदलाव भी आए हैं और कई बेहतरीन स्टार्टअप्स भी ओपन हुए हैं, जैसे PharmEasy, doctor on demand, one M G, Apollo pharmacy, Med Life, बहुत सारे। Health Sector एक एवरग्रीन सेक्टर है जहां लाखों अपॉर्चुनिटीज हैं, जैसे कि आप एम्बुलेंस सर्विस शुरू कर सकते हैं, डायग्नोस्टिक सेंटर ओपन कर सकते हैं, हर्बल प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर कर सकते हैं या फिर डिस्पोजेबल सिरिंज, मेडिकल और रेगुलर ग्लव्स का प्रोडक्शन कर सकते हैं। इसके अलावा न्यूट्रिशनिस्ट और डाइटिशियन सर्विसेज भी प्रोवाइड करना एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। इवन हेल्थ केयर इंडस्ट्री के लिए मोबाइल एप्लीकेशन भी एक डेवलप कर सकते हैं आप। अब देखा जाए तो हम सभी आज मेडिकल सिस्टम के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानना चाहते हैं, हमें क्या हुआ है ये जानने में हम इस बात से ज्यादा इंटरेस्टेड रखते हैं कि हम ठीक कैसे हो सकते हैं। लेकिन मेडिकल टेक्नोलॉजी को समझना काफी चैलेंजिंग है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो इस सेक्टर में इन्वॉल्व नहीं है। अगर आपके पास हेल्थ रिलेटेड चीजों के बारे में जानकारी है तो आप उसे लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं और इसके लिए सबसे बेटर ऑप्शन है वेबसाइट बनाना, जिसके जरिए आप हेल्थ केयर नीश में ब्लॉगिंग की शुरुआत कर सकते हैं बहुत बेसिक लेवल से। नंबर फोर, ट्रांसपोर्ट। पहले हरा धनिया भी खरीदना होता था तो उसके लिए मार्केट जाना पड़ता था, है ना? लेकिन अब ब्लिंकिट, बिग बास्केट या जेप्टो के जरिए ये सिर्फ दस मिनट में ही आपके घर पहुंच जाता है। इसमें आपका टाइम या एफर्ट नहीं लगता है और शॉपकीपर को भी आसानी से कस्टमर मिल जाते हैं। हमें भूख लगती है और कुकिंग का टाइम नहीं है या करने का मन नहीं है तो सबसे पहले रेस्टोरेंट हमारे दिमाग में नहीं आते हैं, बल्कि जोमैटो और स्विगी आते हैं, क्योंकि यही वो कंपनीज हैं जो हमारे फेवरेट रेस्टोरेंट का खाना हमारे घर तक ला सकते हैं। देखा जाए तो जोमैटो, ओला, उबर, रैपिडो इन सब की शुरुआत 10 या 15 साल के अंदर ही हुई है, लेकिन आज ये सब करोड़ों का बिजनेस कर रहे हैं। अगर हम फ्लिपकार्ट की बात करें तो वो हर दिन लाखों ऑर्डर्स ले रहा है, लेकिन कमाल की बात यह है कि वो एक भी प्रोडक्ट उसके खुद के नहीं होते हैं। सेम मॉडल आपको जोमैटो में भी देखने को मिलता है। फिर ये करते क्या है? मार्केट से सामान उठाकर कस्टमर तक पहुंचाना, सिंपल। यानी कि एक तरह से ये ट्रांसपोर्ट के बिजनेस में है। इसीलिए अगर चाहें तो आप भी इस तरह के Transport Sector में अपना बिजनेस कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना होगा, देखना होगा कि किन चीजों को लोगों की जरूरत हो सकती है, कैसे आप मार्केट गैप को फिल कर सकते हैं या अपने बिजनेस से लोगों के लाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। नंबर 5, Real Estate. एक खूबसूरत घर का सपना हर कोई देखता है और इसी सपने को पूरा करने में रियल एस्टेट एजेंट हमारी बहुत मदद करते हैं। अब देखिए, रियल एस्टेट हमेशा से ही एक बहुत ही बूमिंग सेक्टर रहा है और पास्ट में इसमें एजेंट्स ने बहुत कमाई की है और आज भी इसकी मार्केट डिमांड बहुत ही ज्यादा है। टाइम्स प्रॉपर्टी की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2019 में इंडियन रियल एस्टेट मार्केट 12,000 करोड़ रुपए की थी, जो 2040 तक 65,000 करोड़ रुपए को क्रॉस कर जाएगी। इसीलिए रियल एस्टेट आपके लिए एक बहुत ही अच्छा एवरग्रीन बिजनेस ऑप्शन हो सकता है। ये एक ऐसा सेक्टर है जिसने प्रूव करके दिखाया है कि आप कम टाइम में भी ज्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं और अच्छी बात यह है कि इस सेक्टर में रियल एस्टेट एजेंट के अलावा भी कई सारी अपॉर्चुनिटीज मौजूद हैं। असल में रियल एस्टेट एजेंट बेसिकली किसी भी प्रॉपर्टी के लिए कस्टमर ढूंढ के लाते हैं और प्रॉपर्टी को बेचने के बाद उस पर कुछ परसेंटेज का कमीशन चार्ज करते हैं। लेकिन अगर आपको इस काम में इंटरेस्ट नहीं है तो आप एक लैंडलॉर्ड बन सकते हैं और प्रॉपर्टी को खरीदकर उसे किराए पर दे सकते हैं। इसके अलावा प्रॉपर्टी फ्लिपिंग भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है, जिसमें पुराने घर को खरीदकर उसकी रिपेयरिंग और मॉडर्नाइजिंग करने के बाद उसे अच्छे प्रॉफिट के साथ बेचा जा सकता है। इसमें थोड़े कैपिटल की जरूरत भले ही पड़ती है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा और काफी profitable business है। तो दोस्तों, ये थे 5 ऐसे एवरग्रीन सेक्टर जिनमें आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास इनके बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो बेटर होगा कि पहले इनमें से किसी भी सेक्टर के बारे में कुछ टाइम के लिए जॉब कर लीजिए ना, इसमें कोई बुराई तो है नहीं। और अगर थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाए, आपका बिजनेस प्लान बन जाए, आपका माइंड सेटअप हो जाए, आपको कॉन्फिडेंस आ जाए, तो जाके बिजनेस शुरू कीजिए। बाकी आज की हमारी वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं जल्दी ऐसी ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।